हेलो गाइस, मैं आपके साथ हूँ सिमरन और आपका मेरे YouTube channel it's study time में बहुत बहुत स्वागत है। ये वीडियो commercial paper पे है। हम इस वीडियो में देखेंगे कि commercial paper क्या होता है और कौन कौन उसे इशू करवा सकता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और लाइक, कमेंट और शेयर करना तो बिल्कुल भी मत भूलना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Commercial paper market. Commercial paper finance का एक सोर्स है। इसे शॉर्ट टर्म लोन और प्रोमिसरी नोट भी कहते हैं। commercial paper अनसिक्योर होता है। अनसिक्योर का मतलब है कि हमें इसके बदले में कोई एसेट गिरवी नहीं रखनी पड़ती। फॉर एग्जांपल, हम बैंक में से लोन लेते हैं। लोन लेने के लिए बैंक हमसे कुछ एसेट है, कुछ भी चीज़ है वो गिरवी रखाती है, तो वो चीज़ इसमें नहीं होती। इसे लार्ज कंपनीज है वो इशू करती हैं। commercial paper का यूज़ फाइनेंस कैपिटल के लिए ही किया जाता है। इसे डिस्काउंट पे भी इशू किया जाता है और इसका जो करंट इंटरेस्ट रेट है वो करंट मार्केट इंटरेस्ट रेट पे बेस्ड होता है। और इसकी जो मैच्योरिटी होती है commercial paper की वो एक और दो मंथ के बीच होती है। मतलब जो इसकी मैच्योरिटी होती है वो लेस देन नाइन मंथ से कम होती है। सॉरी, मैंने यहाँ पर डेज लिखा है, यहाँ पर मंथ आना था। और commercial paper है वो फाइनेंस कंपनी, बैंक्स और इंडस्ट्रियल्स ही इशू कर सकती हैं। Types of commercial paper. Commercial paper two types के होते हैं, डायरेक्ट पेपर और डीलर पेपर्स। डायरेक्ट पेपर है जो लार्ज कंपनीज और बैंक्स होती हैं वो डायरेक्ट अपने इन्वेस्टर्स को इशू करती हैं। डीलर पेपर्स जो होते हैं उसे हम इंडस्ट्रियल पेपर भी कहते हैं और इसे सिक्योरिटी डीलर है जो वो अपने behalf of the corporate customer like finance companies और स्मॉलर कंपनीज के बिहाफ पे वो इन्वेस्टर को इशू करती है। commercial paper को इशू करवाने के लिए एलिजिबिलिटी क्या क्या होती है कि जो नेटवर्थ है कंपनी की वो चार करोड़ से कम नहीं होनी चाहिए। Working capital of the company from the banking system is not less than four crore, वो भी चार करोड़ से कम नहीं होनी चाहिए। जो बॉरोड अकाउंट है वो कंपनी के उसको उसने फाइनेंस बैंक में क्लासीफाई करवा के रखा होना चाहिए। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हमें CP इशू करवाने से पहले याद रखने चाहिए। इसका मेजर बेनिफिट ये होता है कि अगर हम commercial paper को इशू करवाते हैं तो हमें कोई भी security and exchange board of India में यानी कि सेबी में रजिस्टर करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ती और इसकी मैच्योरिटी नाइन मंथ से ज़्यादा नहीं होती। और इसका एक अनदर इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि हम, हम इसकी बोरो अमाउंट को अपनी करंट रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, यानी कि हम इस अमाउंट को कोई भी परचेज फिक्स एसेट के लिए यूज़ नहीं कर सकते, लाइक कोई न्यू मशीनरी नहीं खरीद सकते या फिर प्लांट हम अपनी कंपनी में नहीं खरीद सकते। तो ये दो पॉइंट हैं जो हमें commercial paper को इशू करवाने से पहले याद रखने चाहिए। मेरी पूरी वीडियो देखने के लिए thank you. अगर आप इसी तरह और वीडियोस देखना चाहते हैं स्टडी रिलेटेड तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।